हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल Vaibhava1। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक Rashifal, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है। तो आइए हम लोग जानते हैं कि शनि की साढ़ेसाती हो या शनि की ढैया हो, कौन से ऐसे अचूक उपाय किए जाएं जिससे शनि देवता से संबंधित सारे कष्टों से मुक्ति मिल जाए। जिस व्यक्ति पर शनि की ढैया या साढ़ेसाती हो या फिर कुंडली में शनि के अशुभ प्रभाव के कारण जो किसी रोग से व्यक्ति पीड़ित हो, अगर वे इन उपायों को आजमाते हैं तो उसे शनिदेव की विशेष कृपा प्राप्त होती है और उनके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं। शनि देवता को यम, काल, दुख, दारिद्र्य तथा मंद कहा जाता है। मौजूदा दौर में किसी भी परेशानी, संकट, दुर्घटना, आर्थिक नुकसान, अपमान आदि के समय हम उसके मूल में शनि का होना मान लेते हैं, लेकिन क्या यह सही है? निश्चित तौर पर शनि देवता दंड के स्वामी हैं, परंतु तभी जब आपने कोई गलत कार्य किया हो। शनि देवता कर्म के देवता हैं और आपके द्वारा किए गए कार्य का, कर्म का फल आपको अवश्य प्राप्त होता है। <clears throat> हालांकि कुंडली में शनि दोष होना शुभ नहीं माना जाता। शनि दोष से पीड़ित व्यक्ति अक्सर तमाम समस्याओं से चाहते हुए भी निकल नहीं पाता है, लेकिन इस समस्या का सरल और सहज निदान हमारे शास्त्रों में बताया गया है। शनि दोष को दूर करने के लिए कई सारे मंत्रों समेत सनातनी बहुत सारे उपाय हैं जिन्हें करके आप भगवान शनि देवता की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय यह है कि यदि आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो उनके प्रकोप को अगर आप शांत करना चाहते हैं तो आप उनसे जुड़े हुए सिद्ध मंत्रों का जाप करें। नियमित रूप से आपको जाप करना चाहिए। शनि देवता के ये मंत्र काफी प्रभावशाली हैं। शनि देवता को समर्पित इस मंत्र को श्रद्धा के साथ जाप करने से निश्चित रूप से आपको इसका शुभ लाभ मिलता है। आपको इस मंत्र का जाप नियमित करना चाहिए और अगर आप नियमित नहीं कर सकते तो शनिवार को विशेष रूप से 108 बार आपको इन मंत्रों का जाप करना चाहिए। सबसे पहला मंत्र है शनि देवता का, सूर्य पुत्रो दीर्घ देहो विशालाक्ष शिव प्रिय मंदचा मंदाचाराह प्रसन्नात्मा पीड़ात्मम दहतु मे शनि। इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। अगर आप इस मंत्र का जाप नहीं करना चाहते, आपके लिए बड़ा लगता है, आपको समय इसमें आपके लिए लगता है, तो ओम शन शनैश्चराय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनैश्चराय नमः मंत्र का जाप कर सकते हैं, या फिर ओम नमो भगवते शनैश्चराय सूर्यपुत्राय नमः इस मंत्र का जाप करके भी आप लाभ ले सकते हैं। इनमें से जो भी मंत्र आपको आ, सहज लगे, सरल लगे, कम समय वाला लगे, आपके लाइफस्टाइल में, आपकी दिनचर्या में जो एडजस्ट हो जाए, उस मंत्र को चुन करके, ये सारे मंत्र अपने आप में प्रभावशाली हैं, समान प्रभाव है सबका, उनका आप प्रयोग जरूर करें।
दूसरा उपाय है शनि से जुड़े हुए दोष को दूर करने के लिए या फिर उन शनि देवता की कृपा प्राप्त करने के लिए महादेव शिव की उपासना बहुत ही सिद्ध उपाय माना जाता है। भगवान भोलेनाथ की पूजा आराधना करना, नियम पूर्वक शिव सहस्त्रनाम या फिर शिव जी के पंचाक्षरी मंत्र का जाप करने से शनि देवता के प्रकोप का भय जो होता है वो दूर हो जाता है। समस्त बाधाएं जो शनि देवता की तरफ से आपको आपके जीवन में मिल रही होती हैं वो दूर हो जाती हैं। इस उपाय को करने से शनि द्वारा मिलने वाला नकारात्मक परिणाम समाप्त हो जाता है। भगवान शिव का पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय है और इसी मंत्र में अगर ओम लगा दिया जाता है तो ये षडाक्षर मंत्र हो जाता है, ओम नमः शिवाय। तीसरा उपाय यह है कि भगवान शिव की तरह ही भगवान शिव के अंशावतार बजरंग बली यानी हनुमान जी की साधना करने से भी शनि देवता से जुड़ी हुई दिक्कतें व्यक्ति को फिर जीवन में नहीं मिलती हैं। कुंडली में शनि से जुड़े हुए दोषों को दूर करने के लिए शनिवार के दिन या शनि जयंती के दिन सुंदरकांड का पाठ करें और हनुमान जी के मंदिर में जाकर के अपने क्षमता के अनुसार कुछ मीठा प्रसाद समर्पित करके अपने लिए कुछ हिस्सा रख करके बाकी आपको प्रसाद जो है वहां आसपास गरीब लोगों को, जरूरतमंद लोगों को वितरित कर देना चाहिए। इसके अलावा हर मंगलवार और शनिवार को ओम हन हनुमते नमः मंत्र का 108 बार जाप आपको करना चाहिए। अगला उपाय यह है कि यदि आपकी कुंडली में शनि को लेकर के कोई दोष बन रहा है या फिर शनि देवता की ढैया या साढ़ेसाती आपके ऊपर चल रही है तो आप शनिवार के दिन बगैर किसी को बताए अपना काले रंग के रंग का चमड़े का जूता या फिर चमड़े की चप्पल मंदिर के प्रवेश द्वार पर उतार करके रख करके, पहनी हुई चप्पल जो है उतार करके रख करके चले आइए। ध्यान ये रखना चाहिए कि ऐसा करते समय वापस पलट करके आप न देखें। शनि देवता से जुड़ा हुआ ये प्रयोग शनि के कारण हो रही समस्याओं को दूर करने करके निश्चित रूप से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव लाता है, पॉजिटिव इफेक्ट आपको ये जरूर देता है। दूसरा उपाय ये कि यदि मंदिर में आपकी चप्पल या जूता चोरी हो जाए तो आपको उसका दुख नहीं करना चाहिए, शोक नहीं मनाना चाहिए, क्योंकि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ये आपके जीवन में बहुत ही शुभ संकेत होता है। यदि आपके फुटवेयर शनिवार के दिन मंदिर से चोरी हो जाते हैं तो ये बहुत ही शुभ संकेत है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा होना शनि दोष से मुक्ति दिलाने का एक बहुत बड़ा रास्ता होता है। दूसरा उपाय यह है कि शनिवार के दिन जल में कच्चा दूध, काले तिल, गुड़ या फिर शक्कर मिला करके या शहद मिला करके पीपल के वृक्ष में जल देने से और उसके पास सरसों के तेल का दीपक जलाने से शनि देवता की कृपा मिलती है। इस उपाय को नियमित रूप से शनिवार के दिन अगर आप करें तो आपको बहुत अच्छा फायदा अपने जीवन में मिलेगा। दूसरा उपाय यह है कि शनि देवता को नीले रंग के अपराजिता के फूल जरूर चढ़ाएं और काले रंग की बाती और तिल के तेल का दीपक आप जलाएं। साथ ही साथ महाराज दशरथ का लिखा हुआ शनि स्तोत्र, जिसे दशरथ कृत शनि स्तोत्र कहते हैं, उसका पाठ करने से शनि दोषों में बहुत चमत्कारी प्रभाव से आपको लाभ मिलता है।
अन्य उपाय यह है कि दोनों समय भोजन में काला नमक और काली मिर्च का प्रयोग करना चाहिए, जिसके लिए शनि की साढ़ेसाती चल रही हो, ढैया चल रही हो या अशुभ शनि का योग हो, अशुभ शनि की महादशा अंतर्दशा हो, तो ऐसे लोगों को भोजन में सादे नमक की जगह काला नमक और काली मिर्च का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा मिलता है। दूसरा उपाय यह है कि शनिवार के दिन बंदरों को भुने हुए चने खिलाएं और मीठी रोटी पर सरसों का तेल लगा करके काले कुत्ते को खाने के लिए उसके सामने जरूर रखना चाहिए। अगला उपाय यह है कि शनि देवता की अशुभ दशा अगर चल रही है तो ऐसी स्थिति में व्यक्ति को, जातक को मांस मदिरा का या दुर्व्यसन का सेवन, जो भी आदत आपकी है उसको छोड़ देना चाहिए। खासतौर पर मांस मदिरा का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। जितना सात्विक जीवन जिएंगे उतना जल्दी आपको फायदा मिलेगा। अन्य उपाय यह है कि प्रतिदिन पूजा करते समय महामृत्युंजय मंत्र या फिर जैसा मैंने बताया ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करना शनि देवता के दुष्प्रभावों से मुक्ति दिलाने का बहुत ही सरल और बहुत ही शक्तिशाली माध्यम है, तो ये आपको जरूर करना चाहिए। दूसरा उपाय यह कि घर के किसी अंधेरे भाग में किसी लोहे की कटोरी में सरसों का तेल भर करके उसमें एक तांबे का सिक्का डाल करके रख करके छोड़ दीजिए, उसको भूल जाइए। वो आप जब तक आपके घर में पड़ा रहेगा तो शनि के दोषों से आपको ये मुक्ति दिलाएगा। दूसरा उपाय यह कि शनि की ढैया के शमन के लिए शुक्रवार की रात में 800 ग्राम काले तिल पानी में भिगो दीजिए और शनिवार को प्रातःकाल उन्हें पीस करके गुड़ में मिला करके इसके 8 लड्डू आप बना लें और किसी काले घोड़े को अगर आप अपने हाथ से खिलाएं और ये प्रयोग लगातार 8 शनिवार तक करें तो शनि का कितना भी दोष होगा, कितना भी बुरा प्रकोप होगा, वो आपको अपनी कृपा जरूर देंगे और दोषों से मुक्त कर देंगे। दूसरा उपाय यह है कि शनि के दुष्प्रभावों को दूर करने के लिए शनिवार के दिन काली गाय की सेवा करनी चाहिए। पहली रोटी आप अपने भोजन में से उसके लिए निकालिए, सिंदूर का तिलक करें, गाय के सींग में मौली जिसे कलावा या रक्षा सूत्र कहते हैं उसको बांधें और फिर मोतीचूर के लड्डू खिला करके उसको चरण स्पर्श करके प्रणाम करके वापस आएं। ये प्रयोग बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही सिद्ध प्रयोग है। दूसरा उपाय यह कि प्रत्येक शनिवार को वट वृक्ष में और पीपल के वृक्ष के नीचे सूर्योदय से पहले सरसों के तेल का दीपक जला करके शुद्ध कच्चा सूत और धूप दीप आपको वहां पर समर्पित करना चाहिए। अन्य उपाय के अनुसार शनिवार को ही अपने हाथ के नाप का 29 हाथ लंबा काला धागा लेकर के उसको पिरो करके उसकी माला बना लें और उसको गले में पहने तो आपको शनि का दोष फिर कभी परेशान नहीं करेगा। दूसरा उपाय यह कि यदि शनि की साढ़ेसाती से आप पीड़ित हैं तो शनिवार को अंधेरा होने के बाद पीपल के वृक्ष पर मीठा जल अर्पित करके सरसों के तेल का दीपक जलाएं और 5 अगरबत्तियां वहां आपको लगाना चाहिए और वहीं बैठ करके क्रमशः एक एक करके हनुमान चालीसा, भैरव चालीसा और शनि चालीसा का पाठ करें और फिर उसके बाद पीपल के वृक्ष की 7 परिक्रमा करके घर वापस चले आएं। किसी भी प्रकार का दोष होगा उससे आपको मुक्ति अवश्य मिल जाएगी।
पूरी आस्था और श्रद्धा के साथ शनि चालीसा का नियमित पाठ करना भी शनि देवता के दोषों से मुक्ति दिलाता है। चाहे वो शनि की साढ़ेसाती हो, ढैया हो, अशुभ शनि की महादशा, अंतर्दशा हो, उसमें आपको चमत्कारी रूप से प्रभाव मिलता है, लाभ दिखता है अगर आप संपूर्ण आस्था और श्रद्धा के साथ शनि चालीसा का पाठ करते हैं तो। प्रत्येक शनिवार को उड़द की दाल भोजन में लीजिए और एक समय आप उपवास करें तो आपको फायदा अवश्य मिलेगा। हर शनिवार को शनि के मंदिर जाकर के शनि देवता को तेल चढ़ाना चाहिए। हर शनिवार को उड़द की जलेबी या कचौड़ी बना करके अपंग व दरिद्र व्यक्तियों को खिलाने से शनि देवता की कृपा मिलती है। लोहे की अंगूठी को मध्यमा उंगली में धारण करें। लोगों में शनि को लेकर के अनेक प्रकार की मान्यताएं हैं। अगर आप हनुमान जी की पूजा आराधना करते हैं तो भी आपको बहुत अच्छा फायदा मिलता है। ज्योतिषी की राय से शनि देवता का जो रत्न होता है, नीलम जो रत्न है, पंच धातु की अंगूठी में जड़वा करके पहनने से शनि देवता के लाभदायी प्रभाव में बढ़ोतरी की जा सकती है। लेकिन रत्न धारण के लिए जैसे मैंने कहा कि किसी ज्योतिषी को कुंडली दिखा करके ही आपको निर्णय करना चाहिए। शनि यंत्र की पूजा करने से भी शनि देवता का आशीर्वाद मिलता है। हर शनिवार को उड़द की दाल, काला कपड़ा, काली चादर या काला कंबल किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान देने से शनि देवता प्रसन्न होते हैं। संध्या काल के बाद और रात में सोने से पहले उत्तर दिशा की ओर मुख करके हनुमान चालीसा का पाठ करने से शनि देवता के दुष्प्रभावों को कम किया जा सकता है। दूसरे उपाय के अनुसार हर शनिवार को बजरंग बली हनुमान जी को आक यानी आंकड़े का फूल जो है उसकी माला बना करके समर्पित करते हैं तो शनि के दोषों में भी उससे कमी आती है। अन्य उपाय के अनुसार शनिवार को पवन पुत्र हनुमान जी को तेल सिंदूर का चोला चढ़ा करके शनि देवता की आराधना अगर आप इस माध्यम से करते हैं तो शनि देवता के दोषों में कमी आती है। भगवान शनिदेव को शुभ बनाने के लिए शनिवार को काले तिल के लड्डू बना करके गाय और छोटे बालकों में वितरण करना बहुत अच्छा उपाय माना गया है। कुपित शनि को शांत करने के लिए सुंदरकांड, बजरंग बाण, हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करना बहुत ही चमत्कारी परिणाम देता है। शनि का पाठ करते समय आपको कुछ बातें बहुत खास तौर पर ध्यान रखनी चाहिए। पाठ करते समय हमेशा आपका मुंह जो है वो उत्तर दिशा की ओर हो तो बहुत अच्छा फायदा मिलता है। तांबे के दीपक में तिल या सरसों का तेल भर करके आपको दीपक जला के पूजा आराधना करनी चाहिए। हनुमान जयंती अथवा शनि अमावस्या के दिन हवन आदि करा करके शनि देवता की उपासना करते हैं तो शनि दोषों में चमत्कारी रूप से आपको शुभ फल प्राप्त होता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शनि देवता के ट्रांजिट से संबंधित जो आपको मैंने आपका राशिफल बताया और उस अगर कहीं कोई उसका दुष्प्रभाव बन रहा है शनि देवता के गोचर का, उसके निवारण के लिए जो उपाय मैंने आपको बताया ये निश्चित ही आप लोगों को पसंद आया होगा। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए, क्योंकि पिछले तेरह साल से इस तरीके के बहुत ही अच्छे अच्छे उपाय और ज्ञानवर्धक वीडियोस हम लोग बनाते आ रहे हैं और आने वाले समय में भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए आने वाले हैं, तो वो आपसे मिस ना हो जाएं, इसके लिए आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी शुभकामना के साथ कि शनि देवता की कृपा आप पर सदैव बनी रहे और शनि देवता का मकर राशि में ये जो गोचर है अगले ढाई साल के लिए, ये आपके लिए शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण, जय जय श्री शनिदेव। नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं, उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। तो यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तु शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।